Hello friends, welcome to my YouTube channel Aapki Poojaa Seth। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज जो वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करी हूँ ये है damage hair पर keratin treatment से। और आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी कि अगर आप घर पर पार्लर जैसा keratin treatment अपने हेयर पर करना चाहते हैं तो कैसे आप उसे कर सकते हैं। आपको पहले मैं बता दूं कि केरेटिन होता क्या है। केरेटिन एक तरह से प्रोटीन है जो कि आपके बालों के जो प्रोटीन ख़त्म हो चुकी है उस पर एक प्रोटीन का लेयर बना देता है, जिससे आपके बाल पहले के जैसे शाइनी, ग्लॉसी और खूबसूरत हो जाते हैं। आपके जो भी damage hair है, रफ़ हेयर है, वो ख़त्म हो जाते हैं और बाल में एक नई जान आ जाती है। तो इसे आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताती जाऊँगी, आप देख लीजिए कैसे इसे करना है। और स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी कि अभी अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ में बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि मेरी नई वीडियोस की अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। तो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये इनके हेयर हैं और काफ़ी बेजान हैं, एकदम रफ़ हो चुके हैं, हेयर में कुछ भी जान नहीं रह गया है। और इन्होंने कई बार अपने हेयर पे हेयर हाईलाइटिंग कराया, जिसकी वजह से इनका हेयर बिल्कुल डैमेज हो चुका है। तो मैंने इन्हें सलाह दी थी केरेटिन कराने की, तो ये केरेटिन करवा रही हैं। और पहले मैं जो भी रफ़ हेयर बिल्कुल जो बेजान हो गए हेयर, पहले मैं उसको कट करके निकाल दे रही हूँ ताकि वो बीच बीच में फंसे नहीं। और इस तरह से फिर मैंने लिया है Luxliss का ये keratin smoothing treatment जो कि 100 ml में है और ये आपको अभी ऑफ़र पे चल रहा है, तो ये आपको पंद्रह सौ साठ रुपये का मिल जाएगा, 29% ऑफ पे चल रहा है ये। तो इस तरह से आपको इसको लेना है एक बाउल में और फिर आपको अपने बालों के फोर सेक्शन इस तरह से कर लेने हैं। बालों को इस तरह से सिक्योर कर लीजिए किसी पिन से और फिर इस तरह से पार्टिंग करने के बाद आपको थोड़े-थोड़े से हेयर्स में ये जो एम्प्यूल है इसे आपको लगाना है। और ये बालों में बहुत ही अच्छी शाइन ले आता है, बालों को बहुत अच्छे से नरिश करता है। तो आप इसे बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। मैंने इस तरह से छोटा सा एक पार्ट लिया है, छोटा-छोटा सा आपको सेक्शन लेना है और आपको ध्यान रखना है ये रूट से नहीं लगाना है, आपको रूट से कम से कम एक इंच दूर से ही इसको लगाना है। और फिर इस तरह से अच्छे से मसाज करते हुए ताकि पूरे बालों में अच्छे से ये पेनिट्रेट हो जाए। और उसके बाद फिर इस तरह से मसाज करने के बाद आपको कॉम्ब से उसको अच्छे से इस तरह से कर देना है ताकि हर बाल में ये अच्छी तरह से लग जाए। छोटे-छोटे से सेक्शन आपको लेते जाने हैं और इस तरह से मसाजिंग करते हुए आपको कॉम्ब कर देना है, एक भी बाल आपको छोड़ना नहीं है।
मैंने वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड इसलिए किया है कि ताकि आपका समय बच सके, वरना ये वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाता। और इस तरह से मैंने इसे फटाफट से लगाया था और आपको भी इस तरह से छोटे छोटे पार्ट्स लेते जाने हैं और इस तरह से आपको करते चले जाना है। सारे बाल हो जाने के बाद आपको एक बार कॉम्ब इस तरह से कर देना है ताकि बाल बिल्कुल स्टेबल हो जाए, ठीक से इधर उधर ना भागे। और इस तरह से करने के बाद फिर मैंने ईयर टू ईयर जो पार्टिंग किया था उसमें सबसे नीचे वाला पार्ट मैं ले रही हूँ और उसमें भी इस तरह से आपको केराटिन का ये जो एम्प्यूल है उसे लगाना है। और फिर वही सेम प्रोसेस आपको मसाज करते हुए इस तरह से कॉम करते जाना है। आपको ध्यान रखना है कि ये जो भी ट्रीटमेंट आप कर रहे हैं, ये एम्प्यूल लगाने के बाद आपको 35 मिनट रखना है, 35 से 40 मिनट आप रख सकते हैं। लेकिन अगर आपका आपने कोई ये ट्रीटमेंट अलग से लिया है, जैसे कि आपने हाईलाइटिंग वगैरह कराया है, तो आपको 30 मिनट तक ही इसे रखना है। और फिर अब मैंने लिया है cling wrap प्लास्टिक और इसको इस तरह से हीट जनरेट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि ये पूरा हीटिंग प्रोसेस ही है। तो इसमें जब तक ये हीट जनरेट नहीं करेगा वो उतने अच्छे से वर्क आपके हेयर पे नहीं करेगा, इसलिए आपको इसको रैप करना ज़रूरी है। तो इस तरह से आपको इस पेपर से रैप कर देना है। रैप करने के बाद मैं इनके हेयर पे थर्टी मिनट्स के लिए छोड़ दूँगी और थर्टी मिनट्स के बाद इसको निकालना है। <coughs> सारे बाल आपको कवर करने हैं, आपको कोई भी एरिया छोड़ना नहीं है। तो आप जितने अच्छे से इसको कवर करेंगे उतना ही अच्छा ये वर्क करेगा। अगर आपके पास ये cling wrap पेपर नहीं है तो आप फॉइल पेपर भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी हीट जनरेट करता है। इस तरह से आपको अच्छे से इसको रैप कर देना है ताकि हीट अंदर ही रहे। और फिर आगे के जो हेयर्स थोड़े से बच गए थे उसे मैं फिर इस तरह से रैप कर रही हूँ ताकि कोई भी एरिया बचा ना रह जाए, अच्छे से कवर हो जाए। तो इस तरह से मैंने इसे रैप कर दिया था। आप घर पे इसे करते हैं तो आप किसी की मदद ले सकते हैं, ये करना बहुत इजी है, बस आपको सही मेथड पता होना चाहिए। और अब मैंने छोड़ दिया है इसे तीस मिनट के लिए। तीस मिनट हो चुके हैं और अब मैं इसे ओपन कर रही हूँ।
ओपन करने के बाद आपको हेयर्स को ड्राई करना है ड्रायर से और आपको मीडियम हीट पे रखना है, बहुत ज़्यादा हीट नहीं देना है। मीडियम हीट पे रखिए और हंड्रेड परसेंट बालों को आप अच्छे से सुखा लेंगे ड्रायर से। और किसी इस तरह से पैडल ब्रश आपके पास अवेलेबल हो या ब्रॉड कॉम हो तो इस तरह से आप उसे कॉम करते हुए हीटिंग देंगे तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आपको मिलेगा। तो मैंने लगभग सारे हेयर्स को अच्छे से ड्राई कर लिया है। ध्यान रखें, बाल आपके हंड्रेड परसेंट ड्राई हो जाने चाहिए। और अब इस तरह से बालों को ड्राई करने के बाद बहुत ही छोटे छोटे से सेक्शन लेने हैं आपको और इसमें करना है प्रेसिंग। प्रेसिंग कर देने से ये आपका बिल्कुल जो भी आपने एम्प्यूल लगाया है वो बहुत ही अच्छे से जाके पेनिट्रेट हो जाएगा आपके हेयर में और वो एक कोटिंग बना देगा आपके हेयर पर, जिससे कि आपका हेयर बिल्कुल लैमिनेट हो जाएगा और जो भी पोल्यूशन से आपका डैमेजेस था वो सारा ख़त्म हो जाएगा, हेयर में बहुत अच्छा शाइन आ जाएगा और बहुत ही मैनेजेबल हो जाएगा आपका हेयर। तो इस तरह से आपको पाँच से छः बार ये प्रेसिंग करना है, जब तक कि आप श्योर ना हो जाएं कि आपका प्रेसिंग अच्छे से हो गया है। इसमें करते टाइम में थोड़ा सा आपको धुआं धुआं सा जैसा दिखेगा, उसे डरने की बात नहीं है क्योंकि आपने जो एम्प्यूल लगाया है उसकी वजह से थोड़ा सा जनरेट करता है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। और हीटिंग भी आप ध्यान रखें 200 टेम्परेचर से ज़्यादा ना करें। और जैसा कि डायरेक्शन ऑफ यूज़ आपके इस बॉटल पे लिखा हुआ है, Luxliss का जो केराटिन स्मूथनिंग ट्रीटमेंट है, जो बॉटल है उस पर भी सारे डायरेक्शन ऑफ यूज़ पीछे लिखे हुए हैं, तो आप एक बार उसे ज़रूर देख लीजिएगा। और इस तरह से आपको करना है। अगर आपके बहुत ज़्यादा damage hair है तो आप उसे 190 डिग्री पे भी रख सकते हैं। और ये ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा हीटिंग प्रोसेस तो है ही है ये, लेकिन इसके साथ ही साथ आप ये ध्यान रखें कि एक ही जगह काफ़ी देर तक आप प्रेसिंग ना करें, तो उसको स्लाइड करते हुए नीचे ले जाएं और इस तरह से कॉम से मैनेज करते हुए आपको प्रेसिंग करनी है। एम्प्यूल लगाते समय ख़ास तौर से ध्यान रखें कि आप ग्लव्स ज़रूर पहनें और ग्लव्स पहनने से क्या होगा कि आप जो भी आप एम्प्यूल लगा रहे हैं, क्योंकि ये केमिकल प्रोसेस ही होता है, तो आपकी स्किन को कोई हार्म नहीं पहुंचेगा। और जब भी आप क्लाइंट को लगाएं ये ध्यान रखें कि एक इंच दूर से ही इसको करें, बिल्कुल रूट से आपको नहीं करना है। और इसमें मैं आपको ये बता दूं कि अभी प्रेसिंग करने के बाद इस तरह से आपका हेयर दिखेगा और आपको वॉश करना है 24 घंटे के बाद, यानी 24 आवर्स आपको ऐसे ही अपने बालों को रखना है, बांधना नहीं है। और 24 फोर आवर्स के बाद आप उसे किसी अच्छे शैम्पू अच्छे शैम्पू का मतलब कि आपको sulphate free shampoo and conditioner use करना होता है और आपको छः महीने तक यही शैम्पू और कंडीशनर यूज़ करने होते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं सारे प्रोडक्ट के लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। तो आपके बाल धुलने के बाद काफ़ी शाइनी, काफ़ी ग्लॉसी हो जाएँगे और छः महीने तक आपके बाल बिल्कुल ऐसे ही रहेंगे, बिल्कुल मैनेजेबल रहेंगे। अब बस आपको ज़रूरत है थोड़ा सा अपने हेयर्स को केयर करने की। आप ध्यान रखें, शैम्पू कोई अदर यूज़ नहीं करेंगे, आप सिर्फ सल्फेट फ्री शैम्पू ही यूज़ करेंगे, तो उससे आपके बाल काफ़ी अच्छे रहेंगे। तो अगर आज आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो फ्रेंड्स, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए एंड ऑफ कोर्स कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि मेरा आज का वीडियो आपको कितना यूज़फुल लगा। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।